हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ixamBee में। सो गाइस, Intelligence Bureau के द्वारा अपने ग्रुप सी के लिए यानी कि सिक्योरिटी असिस्टेंट बोलते हैं और यहाँ पे आता है एमटीएस मल्टीटास्किंग स्टाफ। ये दोनों ही जो पद होते हैं ये दोनों ग्रुप सी के अंतर्गत आते हैं, Intelligence Bureau के अंतर्गत आते हैं। आपने देखा होगा Intelligence Bureau के अंतर्गत एसीआईओ के फॉर्म भी आते हैं, लेकिन वो थोड़ा इससे ऊपर के पद होते हैं। लेकिन यहाँ पे एमटीएस के इक्विवेलेंट एक पद आता है जिसे हम बोलते हैं सिक्योरिटी असिस्टेंट। तो यहाँ पर आप देख रहे हो Intelligence Bureau ने अपनी कुछ रिक्तियां निकाली हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जो भी बच्चे आईबी में जाना चाहते हैं, गुप्तचर विभाग इसको कहते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये आया आपका Intelligence Bureau, ठीक है। तो ये देखिए आप security assistant, executive and multitasking staff general, आप एमटीएस देख रहे हो और यहाँ पे क्या देख रहे हो, सिक्योरिटी असिस्टेंट देख रहे हो। तो ये दोनों ही भर्तियां आपको यहाँ पे देखने को मिलती है, दोनों के पद अलग-अलग आते हैं, ये आप ध्यान देना। तो यहाँ पे जो वैकेंसी आएगी वो वैकेंसी आएगी यहाँ पे सब्सिडरी Intelligence Bureau, यानी कि बता दूं जो इनका ऑफिस है जिस जिस जगह पे उसके हिसाब से यहाँ पर वैकेंसी आई है। जैसे मान लीजिए अगर अगरतला है तो यहाँ पे यूआर में अगरतला में इतनी वैकेंसी है। ये देखिए ये है यहाँ पे सिक्योरिटी असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव और एमटीएस जनरल। देखिए आपको इन दोनों की वैकेंसी अलग-अलग देखने को मिलेगी। ये देख रहे हैं आप सिक्योरिटी असिस्टेंट की ये हो गई तो यहाँ पे यूआर की 5 वैकेंसी है, एमटीएस जनरल की हो गई तो यहाँ पे एक वैकेंसी है। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे देख सकते हो टोटल कितनी वैकेंसी यहाँ पे 11 और 2 है। तो ये आप देख रहे हैं यहाँ पे सिक्योरिटी असिस्टेंट। तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पे आपको कुछ आपको देखने को मिलता है। आगे मैं आप लोगों को सारी चीजें बताऊंगा कि क्या-क्या इसमें होता है। सेम इसमें जो पैटर्न है वो एमटीएस का ही है, SSC MTS का ही है। तो देख लीजिए ले, मुंबई, नागपुर, पटना, रायपुर, रांची। आप जो ये मेरा पीडीएफ है ये मैं आप लोगों को SSCBee Telegram Channel में भी दे दूंगा, वहां पर भी आप जाके देख सकते हो। तो देख लीजिए टोटल पद कितने हैं, तो यहाँ पे आप देखना यहाँ पे टोटल पद कितने हैं, तो आपको दिख रहा होगा टोटल पद आप यहाँ पे देख रहे हो टोटल पद कितने हो गए यहाँ पे एसए और एग्जीक्यूटिव के, एसए और एग्जीक्यूटिव के कितने हो गए 1525 हो गए, और एमटीएस जनरल के कितने हो गए 150 हो गए। तो यानी कि एमटीएस की कम है, लेकिन सिक्योरिटी असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इसका जो एक तरीके से आप देख सकते हो टोटल जो पद है इसमें ये वैकेंसीज बहुत ज्यादा है। ओके, तो यहाँ टोटल वैकेंसीज आप देख सकते हो 1500 और 150 यहाँ पे आपकी को होगी, कम से कम आप 1650 या 1675 वैकेंसीज इसमें मान सकते हो। ठीक है, अब देख लीजिए आपको यहाँ पे जानना बहुत जरूरी है कि भाई सैलरी कितनी होती है। तो देखिए लेवल 3 है, चाहे आप एमटीएस में जाओ, ये दे रखा है इन्होंने जनरल सेंटर सर्विस, यहाँ पे आप देख लीजिए ये बोल रहा है सिक्योरिटी असिस्टेंट और एग्जीक्यूटिव, ये एमटीएस जनरल का सेम है। तो देख लीजिए यहाँ पे सेंट्रल general central service group C के अंतर्गत आता है। इसका जो पे मैट्रिक्स है बहुत अच्छा लगा मुझे, इसका जो पे मैट्रिक्स है लेवल थ्री है सिक्योरिटी असिस्टेंट का, एग्जीक्यूटिव का। लेकिन अगर हम बात करें एमटीएस जनरल का तो उसका लेवल वन है। तो यानी कि ये जो पद है वो इससे कहीं ज्यादा बेहतर है और इसकी वैकेंसीज भी इससे कहीं ज्यादा है। इसकी डेढ़ सौ है, देखा आपने, इसकी पंद्रह सौ पच्चीस समथिंग है। तो यहाँ पे इसकी जो सैलरी बन के आएगी आपकी इक्कीस हजार समथिंग आएगी और यहाँ पे जो इसकी सैलरी आएगी वो आपको यहाँ पे कम से कम तीस हजार देखने को मिल जाएगी first in hand salary. Okay, यहाँ पे आप देख लीजिए कि भाई आपके जो 27 वर्ष है, अगर आप सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए भरते हो तो यहाँ पे आपका टेंथ पास होना बहुत जरूरी है और यही टेंथ पास आपके एमटीएस के लिए भी है। और यहाँ पे आपका 27 वर्ष लास्ट होना चाहिए और इसमें 25 वर्ष लास्ट होना चाहिए एमटीएस में। दोनों की मैं आपको डेट ऑफ बर्थ बता चुका हूं और यहाँ पे एससी एसटी वाइज अलग से यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। क्या है पैटर्न एग्जामिनेशन का, तो एग्जामिनेशन का पैटर्न आप लोग देख लीजिए। यहाँ पे आप देखोगे सेम वही पैटर्न है जो आपको क्या देखने को मिलेगा, एसएससी में देखने को मिलेगा, जो कि टीयर वन होगा। सेम है, कॉमन है एसए के लिए और एमटीएस के लिए। देख लीजिए आप यहाँ पे general awareness, quant, numerical ability, English और यहाँ पे आपको जनरल स्टडीज देखने को मिलेगी। नेगेटिव है पॉइंट ट्वेंटी फाइव यानी कि वन बाय फोर, चार क्वेश्चन गलत करोगे तो एक कटेगा। टोटल मार्क्स कितने हैं आपके, सौ मार्क्स हैं और टाइम आपको एक घंटा मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए पांच आपके सेक्शन होने वाले हैं और यहाँ पे आपका जो क्वेश्चन होंगे वो बीस बीस होंगे। क्वांट से बीस आएंगे, जनरल अवेयरनेस से यानी कि जीए से बीस आएंगे, न्यूमेरिकल से बीस आएंगे, इंग्लिश से बीस आएंगे, जनरल स्टडीज से बीस आएंगे। क्या फर्क होता है जनरल स्टडीज और जनरल अवेयरनेस में, इसके बारे में मैं आपको बाकी एक बा-, बाद में एक वीडियो बना के दे दूंगा। एक होगा आपका offline descriptive pen and paper mode का पे-, एक पेपर होने वाला है, डिस्क्रिप्टिव लिखने वाला पेपर होगा, कॉमन होगा एसए के लिए और एग्जीक्यूटिव एमटीएस के लिए। पाँच सौ वर्ड का लोकल लैंग्वेज जो भी आप लिखना चाहते हो उसमें आपको एक पैसेज लिखना होगा या फिर ट्रांसलेट करना होगा जो आपको दिया गया होगा। ओके, यहाँ पे आप देख रहे हो सिर्फ एसए के लिए टीयर टू में क्या होगा, स्पोकन एबिलिटी, स्पोकन एबिलिटी होना है, इंटरव्यू होना है। ये इंटरव्यू आप बोल सकते हो दस नंबर का होगा। टीयर थ्री होगा इंटरव्यू पर्सनालिटी टेस्ट जो कि पचास का होगा, ये देख लीजिए आप। यहाँ पे आपका इंटरव्यू पर्सनालिटी टेस्ट होगा और ये आपका एक और इंटरव्यू होने वाला है जो कि पचास मार्क्स का यानी कि साठ मार्क्स का आपका सिर्फ किसमें जाएगा, ये आपका जाएगा। यहाँ पे पर्टिकुलरली आप देख रहे हो किसमें जाना है आपका, यहाँ पे इंटरव्यू में जाना है। इंटरव्यू का मतलब है यहाँ पे आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, आपकी पर्सनैलिटी को चेक किया जाएगा कि भाई आप Intelligence Bureau में आ सकते हो या नहीं आ सकते हो। एग्जामिनेशन फी कितनी है, तो ये है पचास है। रिक्रूटमेंट प्रोसेसिंग चार्ज चार सौ पचास है, तो ये आपका टोटल कितना हो जाएगा समथिंग, यहाँ पे आपको पांच सौ रुपए देने पड़ेंगे अपने एप्लीकेशन इसको भरने के लिए। तो एमटीएस और यहाँ पे आपको दोनों चीजें देखने को मिल जाएंगी। क्या देखने को मिल रहा है? एमटीएस और एसए, ठीक है, एमटीएस और एसए आपको देखने को मिलता है दोनों। सिक्योरिटी असिस्टेंट मैं बोल रहा हूं और यहाँ पे मैं आपको दूसरा क्या बोल रहा हूं, दूसरा आपको बोल रहा हूं एमटीएस, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको सारी चीजें बता दिया है। कोई भी क्वेश्चन है कमेंट में लिखो मुझे। अब इसकी जो क्लोजिंग डेट है याद रखना आप लोग दस दो, यानी कि यहाँ पे कितनी है, दस फरवरी दो हज़ार तेईस इसकी लास्ट डेट है। फॉर्म भरना आप चालू कर सकते हो। आप क्या जाए, आप Intelligence Bureau की वेबसाइट में जाएं, वहां पर जाकर आप इसमें अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ W W W dot M H A dot G O V dot in, तो यहाँ पर जाकर आप अपनी जो ये रिक्तियां हैं उसको भर सकते हो। और कोई भी प्रॉब्लम होती है आप मुझे कमेंट में लिखो, वहां पे मैं आपकी हेल्प करूंगा, जो भी आपका क्वेश्चन होगा उसके लिए आंसर करूंगा। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.